हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है Management as a Science। ठीक है, Management as a Science पढ़ने के लिए सबसे पहले हमें बताना चाहिए कि साइंस क्या है। तो साइंस को समझते हैं, systematic and organised body of knowledge based on logically observe finding facts and events. ठीक है, साइंस जो है वो लॉजिक्स पर बेस्ड होती है, यानी कि जो कि जिससे हमें क्या पता चलता है, कुछ फाइंडिंग्स निकलती हैं, कुछ फैक्ट्स पता चलते हैं, कुछ इवेंट्स क्रिएट होते हैं। ठीक है, तो वो क्या है आपकी साइंस। नेक्स्ट आते हैं फीचर्स पे। फीचर्स क्या होते हैं? पहला फीचर है साइंटिफिक बॉडी ऑफ नॉलेज। ठीक है, यानी कि साइंस क्या है, एक सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है। इस फीचर को आप Management के साथ भी कंपेयर करोगे। सबसे पहले देखते हैं सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज कैसे है। देखो, आपने एट्थ नाइन्थ टेंथ में भी साइंस पढ़ी होगी। साइंस के लिए एक बुक बुक्स अवेलेबल होती है, यानी कि एक थ्योरेटिकल नॉलेज अवेलेबल होती है। उसी तरह Management की भी बुक्स अवेलेबल होती है, यानी कि आपके पास Management भी एक थ्योरेटिकल नॉलेज के में के रूप में अवेलेबल होती है, यानी कि ये फीचर क्या है उसका, साइंस का Management में प्रेजेंट है। सेकंड है principles based on logical and scientific observations. ठीक है, जो साइंटिफिक प्रिंसिपल्स होते हैं वो क्या होते हैं, सबसे पहले डेवलप किए जाते हैं, ऑब्जर्व किया जाता है और उसके बाद वो उनको लैब में टेस्ट किया जाता है। ठीक है, ऐसे ही Management में क्या होता है कि ह्यूमन बींग्स पे आजमाया जाता है, उनको ऑब्जर्व किया जाता है, और लेकिन ये क्या होता है कि लॉजिकल नहीं होता, क्योंकि आप जो ऑब्जर्व कर रहे हो वो आप लैब में टेस्ट करोगे तो बार-बार भी करोगे तो एक ही रिजल्ट आएगा। लेकिन आप अगर ह्यूमन बीइंग पे आजमा रहे हो कोई चीज़ तो ज़रूरी नहीं है कि वो रिएक्शन बार-बार एक ही हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर 10 बच्चे लाइन पे खड़े हैं, अगर आप 10 के 10 को थप्पड़ मारोगे तो ज़रूरी नहीं है कि 10 के 10 का रिएक्शन एक जैसा हो। कोई चुप रह जाएगा, कोई उल्टा गाली दे देता है, कोई आ, कुछ बोल देता है, कोई कुछ कह लेता है। ठीक है, तो ये जो है फीचर्स वो साइंस का Management में प्रेजेंट नहीं है। थर्ड है आपका principle based on repeated experiments. ठीक है, यानी कि साइंटिफिक प्रिंसिपल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स पे बेस्ड होते हैं, यानी कि आप उन्हें अलग-अलग कंडीशन पे अलग-अलग जगह पे जाके भी करोगे, कर सकते हो। ठीक है, ऐसे ही Management प्रिंसिपल्स को भी आप अलग-अलग कंडीशंस में अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस पे जाके कर सकते हो, अलग-अलग ह्यूमन बींग्स पे कर सकते हो। तो ये वाला फीचर क्या है आपका, मैं आ, ये वाला फीचर साइंस का आपका Management में प्रेजेंट है। फोर्थ है आपका यूनिवर्सल वैलिडिटी। यूनिवर्सल वैलिडिटी क्या होती है, यानी कि यूनिवर्सल वैलिडिटी का मतलब है कि जो चीज़ आपने लैब में टेस्टेड हो गई कि जैसे न्यूटन का लॉ है कि एप्पल जो है वो ऊपर से नीचे गिरा, तो ये हर हर जगह यूनिवर्स में यही चीज़ मानी जाती है कि एप्पल जो है ऊपर से नीचे गिरता है, ठीक है। तो यानी कि ये क्या आपका यूनिवर्सल वैलिडिटी, लेकिन ह्यूमन बीइंग के केस में ये चीज़ नहीं होती, ठीक है। जैसे मैंने आपको अभी एग्जांपल दिया था कि ह्यूमन बिहेवियर अलग-अलग होता है, ज़रूरी नहीं है कि आपने जो आपको एक से रिस्पॉन्स मिल रहा है वही दूसरे से भी मिले, तो ये यूनिवर्सल वैलिडिटी नहीं है, हर जगह पे अलग-अलग रिस्पॉन्स से मिलेगा। तो ये फीचर क्या है आपका प्रेजेंट नहीं है। नेक्स्ट है replication is possible. Replication is possible का मतलब है कि, अ, अगर दो साइंटिस्ट सेम रिसर्च कर रहे हैं, सेम डाटा ले रहे हैं, सेम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो उनका रिजल्ट भी सेम आएगा ऑब्वियसली, ठीक है। लेकिन Management के केस में ऐसा नहीं होता। अगर आप दो ह्यूमन बींग्स को ले रहे हो, उन पे सेम डाटा ले रहे हो, सब कुछ सेम कर रहे हो, सेम मेथड अपना रहे हो, लेकिन दोनों का रिस्पॉन्स क्या आएगा, अलग-अलग आएगा। ज़रूरी नहीं है कि एक को आप मोटिवेट करने के लिए आप उनको सपोज मान लो एग्जांपल ले लो कि मोटिवेट करने के लिए दो वर्कर्स को आप इंसेंटिव दे रहे हो, तो ज़रूरी नहीं है कि दोनों कैश से ही खुश हो, ठीक है। हो सकता है कि कोई, अ, बॉक्स से खुश हो जाए या बोनस से हो जाए, ठीक है, या फिर मोटिवेशन से हो जाए या प्रमोशन से हो जाए, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि, अ, ये फीचर जो है वो प्रेजेंट नहीं है।